हेलो एवरीवन, मैं विनय उपाध्याय प्रेजेंट कर रहा हूं और हम लोग करेंगे एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो करंट अफेयर्स का। टॉप 50 करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस देखेंगे इस वीडियो में। 50 इंपॉर्टेंट एमसीक्यू, ऐसे ही चार ऑप्शंस रहेंगे। पहले आप खुद से प्रयास करिएगा सभी प्रश्नों का, उसके बाद मैं आंसर बताऊंगा, उसे डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन करके समझेंगे और आखिरी में एक होमवर्क क्वेश्चन आप लोगों को मिलेगा। ठीक है, चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि समुद्री युद्धाभ्यास जायर अल बहार, जिसका, जिसको आप बोल सकते हो सागर की दहाड़, किन देशों के बीच हुआ है? चार ऑप्शन से खुद से प्रयास करिए। सभी क्वेश्चंस के लिए आपके पास 3 से 4 सेकंड्स का टाइम है। तो अगर आपने चुना इस प्रश्न का आंसर ऑप्शन नंबर ए, तो आपका भी सही जवाब होगा भारत और कतर। ठीक है, ये नवंबर महीने में ही हुआ। ये भारत और कतर के बीच पहला संयुक्त द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास था। इस अभ्यास का उद्देश्य दोनों नौसेनाओं के बीच विशेष रूप से आतंकवाद, समुद्री डकैती और समुद्री सुरक्षा के खिलाफ लड़ाई में सहयोग और अंतर को मजबूत करना था। देखिए यहाँ पे कतर जो देश है, इसके बारे में अगर आप जानने की कोशिश करेंगे तो कतर की राजधानी है दोहा। वहाँ पे करेंसी चलती है कतरी रियाल और आधिकारिक भाषा अरबी है। नेक्स्ट है, विदेशी मिशन पर भेजी गई भारतीय सेना की पहली महिला न्यायाधीश एडवोकेट जनरल का नाम बताएं। जस्टिस एडवोकेट जनरल होगा, तो इनका नाम बताना है। सही जवाब होगा option number C, lieutenant colonel Jyoti Sharma. वह एक कानूनी विशेषज्ञ के रूप में पूर्वी अफ्रीका देश सेशल्स की सरकार की सेवा करेंगे और रक्षा और सैन्य अधिनियम के बारे में अपना राय देंगी। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, भारतीय सेना के हैं, सेना कहने का मतलब होता है आर्मी। आर्मी, इंडियन आर्मी का बहुत पुराना स्थापना, इसका 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे में हुआ था। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और थल सेना अध्यक्ष हैं बिपिन रावत। नेक्स्ट एक नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो यानी एनसीआरबी की ताज़ा रिपोर्ट भारत में आकस्मिक मौतें और आत्महत्याएं के अनुसार वर्ष 2016 में किसानों की आत्महत्या सबसे ज़्यादा किस राज्य में हुई? तो सही जवाब होगा इस प्रश्न का होगा ऑप्शन नंबर बी, महाराष्ट्र में। ठीक है, तो यह रिपोर्ट जो है 3 साल के लंबे अंतराल के बाद नवंबर महीने में ये जारी किया गया था। सरकार पिछले 3 साल का डेटा छुपा के रखी थी कि कितने किसान ने आत्महत्या किया था। तो यहाँ पे मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ। सबसे ज़्यादा जो 2016 में किसानों ने आत्महत्या की वो महाराष्ट्र के हैं। तो पूरे किसानों की अगर मैं संख्या बताऊँ आपको, 2016 में टोटल जो है किसानों ने आत्महत्या की है, इनकी संख्या है ग्यारह हज़ार तीन सौ उनासी। ठीक है, और 2015 की अगर बात करें तो 2015 में जो है 12,360 किसानों ने आत्महत्या किया था।
ठीक है, और वहीं 2014 की अगर बात करें तो बारह हज़ार छः सौ दो हो जाएगा। तो ये तीन साल का डेटा इसी वर्ष आया है। देश भर में 8.6 प्रतिशत महिलाएं किसानों ने भी आत्महत्या की थी। सबसे नंबर वन पे महाराष्ट्र है, दूसरे पे कर्नाटका, तीसरे पे मध्य प्रदेश, चौथे पे छत्तीसगढ़ है। लगभग अगर उन्नीस सौ पंचानवे से 2016 के बीच में देखें तो साढ़े तीन लाख किसानों ने आत्महत्या कर ली है। और ये रिपोर्ट जारी की है एनसीआरबी ने, नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो ने। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो इनका नाम है सुधीर मित्तल को। ठीक है, वह कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष रह चुके हैं। इसके अलावा मतलब कि सुधीर मित्तल जो है बेसिकली पंजाब कैडर के एक रिटायर आईएएस अधिकारी भी हैं। अब यहाँ पे देखिए जिम्नास्टिक फेडरेशन ऑफ इंडिया यानी जीएफआई के बारे में, तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। इसका स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बावन में। ठीक है, नेक्स्ट है अठारहवें फीफा अंडर सेवनटीन विश्व कप ट्रॉफी 2019 का विजेता कौन है? तो सही जवाब होगा option number C Brazil. Brazil ने 18 नवंबर को मैक्सिको को हरा के FIFA under seventeen world cup जीत लिया है। ठीक है, तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है फीफा, इसके बारे में आपको ज़्यादा जानना ज़रूरी है। फीफा का जो है ये एक फुटबॉल का एसोसिएशन है, international federation of association of football. इसका स्थापना हुआ था 21 मई 1904 में। इसका हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और इसके प्रेसिडेंट हैं जियानी इन्फेंटिनो। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने विद्रोही समूह हाइनेविट्रेप नेशनल लिबरेशन काउंसिल यानी एच एन एल सी पर प्रतिबंध लगाया। यह संगठन किस राज्य में सक्रिय है? तो ये सक्रिय है मेघालय में। ठीक है, मेघालय में ये सक्रिय है, विद्रोही समूह है ये बेसिकली। मेघालय की बात करें तो मेघालय की राजधानी शिलोंग, यहाँ के राज्यपाल हैं तथागत राय और मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा। केंद्र सरकार ने national democratic front of Bodoland पर लगा प्रतिबंध प्रतिबंध जो है पाँच साल के लिए बढ़ा दिया। यह किस राज्य में सक्रिय है? तो बोडोलैंड जो है ये सक्रिय है असम में। ठीक है, असम में ये सक्रिय है। और बेसिकली असम की बात करें तो राजधानी दिसपुर, राज्यपाल हैं यहाँ के जगदीश मुखी और मुख्यमंत्री हैं सर्वानंद सोनोवाल। भारत ने अपना पहला पिंक बॉल टेस्ट मैच किस देश से जीता?
तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, बांग्लादेश से। ठीक है, कोलकाता के ईडन गार्डन्स में ये पिंक बॉल से मैच खेला गया था, डे नाइट टेस्ट फॉर्मेट का हुआ था। मैन ऑफ द मैच और मैन ऑफ द सीरीज रहे थे ईशांत शर्मा। ठीक है, चले बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2019 चुना है? बहुत important question, very very important ये प्रश्न आता है। तो देखिए इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक, क्लाइमेट इमरजेंसी। ठीक है, जिसको बोलते हैं जलवायु आपातकाल को वर्ड ऑफ द ईयर 2019 चुना गया है। केंद्रीय कैबिनेट ने किस जगह पर राष्ट्रीय सेवा रिगपा संस्थान को स्थापना करने की के लिए मंजूरी दी है? तो इसका स्थापना होगा लेह में। ठीक है, यह संस्थान केंद्रीय आयुष मंत्रालय के अधीन एक स्वायत्त संस्थान होगा। यह देश में सोवा रिगपा का सर्वोच्च संस्थान भी होगा। ठीक है, और लेह जो है ये लद्दाख में है। तो लद्दाख की बात करें तो यहाँ के हाल ही में एलजी बने हैं नए उपराज्यपाल, राम राधा कृष्ण माथुर नाम है। और यहाँ लद्दाख का जो उच्च न्यायालय है वो जम्मू और कश्मीर का उच्च न्यायालय ही है। किस बैडमिंटन खिलाड़ी ने स्कॉटिश ओपन 2019 का पुरुष एकल खिताब जीता है? बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी। तो ये जीता है लक्ष्य सेन ने। इसका आयोजन किया गया था स्कॉटलैंड में और इसको जीता है जो है लक्ष्य सेन ने। इसका सही जवाब होगा। बेसिकली स्कॉटिश ओपन विश्व की सबसे पुरानी और प्रतिष्ठित बैडमिंटन प्रतियोगिताओं में से एक है। इसका आरंभ हुआ था 1907 में। नेक्स्ट है, वर्ष 2018 के लिए बिहारी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो देखिए इसका सही जवाब होगा वो होगा option number A, Manisha Kulshreshtha को। वह हिंदी की चर्चित लेखक हैं और राजस्थान की हैं। इस पुरस्कार का नाम जो है प्रसिद्ध हिंदी कवि बिहारी, आप समझिए मत, बिहार मत समझिएगा, बिहारी नाम है, बिहारी लाल चौबे उनका नाम था, उन्हीं के नाम पे ये दिया जाता है। ये पुरस्कार के के बिरला फाउंडेशन द्वारा राजस्थान के लेखक उसके हिंदी राजस्थानी भाषा में उल्लेखनीय योगदान के लिए प्रतिवर्ष दिया जाता है। ठीक है, मनीषा कुलश्रेष्ठ ने एक उपन्यास लिखा था स्वप्न पास, उसी के लिए दिया गया। राष्ट्रमंडल युवा संसद का आयोजन किस विधानसभा द्वारा किया गया? ये किया गया दिल्ली, दिल्ली विधानसभा द्वारा लोकसभा के साथ मिलकर राष्ट्रमंडल युवा संसद का आयोजन किया गया। दिल्ली की बात करें तो मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल और उपराज्यपाल हैं अनिल बैजल। किस राज्य में संगाई उत्सव मनाया जाता है? तो देखिए ये मनाया जाता है मणिपुर में। ठीक है, मणिपुर का एक सांस्कृतिक वार्षिक उत्सव है। इसका उद्देश्य राज्य को विश्व स्तरीय पर्यटन स्थल के रूप में प्रस्तुत करना है। मणिपुर की बात करें तो मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह, राज्यपाल पी वी आचार्य और राजधानी इम्फाल। किस राज्य सरकार ने राज्य लोक कला परिषद की स्थापना का निर्णय लिया है?
तो ये निर्णय लिया है छत्तीसगढ़ ने। छत्तीसगढ़ सरकार ने सभी पारंपरिक लोक कल्याणों के संरक्षण के लिए राज्य लोक कला परिषद की स्थापना का निर्णय लिया है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल, राज्यपाल अनुसुईया उइके। नेक्स्ट, आठवें अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मार्ट का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? तो बेसिकली ये हुआ हाल ही में इम्फाल में, मणिपुर के इम्फाल में हुआ। पिछला बार इसका आयोजन किया गया था त्रिपुरा में, इस बार किया गया इम्फाल में। भारत के स्कूलों के डिजिटल रूपांतरण में सहायता के लिए किसने K twelve education transformation framework launch किया है? तो ये लॉन्च किया है माइक्रोसॉफ्ट ने। अब तक इस मॉडल को 50 से अधिक देशों द्वारा अपनाया जा चुका है। माइक्रोसॉफ्ट की बात करें तो इसके सीईओ, ये क्वेश्चन आता है, सत्य नडेला, संस्थापक इसके बिल गेट्स और पॉल एलन। नेक्स्ट है, किस राज्य ने हाल ही में फाइलेरिया के उन्मूलन के लिए तीन सप्ताह का एक विशेष अभियान आरंभ किया है? ये अभी चल भी रहा है, फाइलेरिया के उन्मूलन के लिए अभियान चल रहा है यूपी में, उत्तर प्रदेश में। ये चलेगा कब से कब तक? तो 25 नवंबर 2019 से लेकर 10 दिसंबर तक। ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार पचास मतलब लगभग 65 करोड़ भारतीयों पर फाइलेरिया के रोग का खतरा मंडरा रहा है। पोलियो सबसे खतरनाक है, पोलियो के बाद दूसरा नंबर आता है फाइलेरिया का ही। फाइलेरिया ये मच्छरों द्वारा फैलता है, खासकर परजीवी क्यूलेक्स एक फैंटिकस मादा मच्छर है, उसके जरिए होता है। ये बीमारी होता है तो बहुत लंबे समय बाद पता चलता है, धीरे धीरे ही होता है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल। चित्रेश नातेसन हाल ही में मिस्टर यूनिवर्स 2019 बने, वे किस राज्य से हैं? तो ये बेसिकली है केरला के। वह मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बने। उन्होंने दक्षिण कोरिया में आयोजित world body building and physique sports championship में 90 किलोग्राम 90 केजी भार वर्ग में इस खिताब को जीता। केरल की बात करें तो मुख्यमंत्री पी विजयन और राज्यपाल यहाँ के हैं आरिफ मोहम्मद खान। मैं ज़्यादातर यही प्रयास करता हूँ कि जब भी कोई राज्य आए तो उस राज्य का राजधानी, मुख्यमंत्री, राज्यपाल बता दूँ, और कोई देश आए तो उसके प्रधानमंत्री और उसकी करेंसी वगैरह। भारत ने कार्टोसैट थ्री और थर्टीन अमेरिकी सैटेलाइट को किस सीरीज के रॉकेट से 27 नवंबर को लॉन्च किया? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कार्टोसैट थ्री, ये आता है क्वेश्चन, आएगा पक्का। इसे लॉन्च किया गया है P S L V C forty seven से। ठीक है, रॉकेट का जो नाम है, मतलब कि बेसिकली जो है भारत ने कार्टोसैट थ्री इसका नाम है और इसके साथ तेरह अमेरिकी सैटेलाइट को लॉन्च किया और इसका, इस सीरीज़ का नाम है P S L V C forty seven, याद रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट है। ठीक है, इसका वजन जो है सत्रह सौ पचास किलोग्राम था लगभग। ठीक है, चलिए इसको और लॉन्च कहाँ से किया गया, तो इसको आंध्र प्रदेश के हरिकोटा से सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च किया गया है। उसी से रिलेटेड प्रश्न है कि भारत ने कार्टोसैट थ्री को पृथ्वी की किस कक्षा यानी ऑर्बिट में स्थापित किया है? तो देखो इसको स्थापित किया गया है सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में, ठीक है। तो बहुत सारे ऑर्बिट होते हैं, जैसे एक जियो स्टेशनरी ऑर्बिट होता है, एक पोलर ऑर्बिट होता है, और सबसे आखिरी में ये वाला होता है सन सिंक्रोनस ऑर्बिट। तो इसी में इसको जो है मतलब कि स्थापित किया गया है। माँ गृध कस्य स्वीधनम किसका आदर्श वाक्य यानी मोटो है जिसे हाल ही में जारी किया गया? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं डेली सुबह जो छः बजे करंट अफेयर्स पर डे जो वीडियो बनाता हूँ पर डे वाला, उस वीडियो को अगर आप देखते हो डेली तो वहाँ पे तो और अच्छे से मैं एक्सप्लेन करता हूँ सभी प्रश्नों को। तो देखिए इसका आंसर होगा होगा ऑप्शन नंबर बी, लोकपाल का। देखिए माँ का मतलब होता है ना, माँ गृधा जो ये टर्म है इसका मतलब हो जाएगा कि लोभ मत करो, ठीक है। और इसमें दो शब्द हैं, एक तो है कस्य स्वीत और एक है धनम, यानी कि किसी के धन का मतलब किसी के धन का लोभ मत करो, इसका अर्थ हुआ। लोकपाल के चेयरमैन कौन है याद रखिएगा, पिनाकी चंद्र घोष, ठीक है। ये चीज़ आपको इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। किस देश ने डेविस कप 2019 का खिताब जीता है? ये खिताब जीता है स्पेन ने। स्पेन के राफेल नडाल ने स्पेन के लिए सिक्स्थ जो है, स्पेन के लिए छठा डेविस कप खिताब जीता। वह दुनिया के नंबर एक खिलाड़ी भी हैं और वह टूर्नामेंट के 119 साल के इतिहास में लगातार 32 मैच जीतने वाले पहले खिलाड़ी भी बन गए हैं। वहीं राफेल नडाल की यह डेविस कप में लगातार बत्तीसवीं जीत है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय खाद्य निगम यानी एफसीआई की अधिकृत पूंजी 3500 करोड़ रुपए से बढ़ाकर कितना करने की मंजूरी दी है? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो 3500 करोड़ से इसको बढ़ा के कर दिया गया 10,000 करोड़ रुपए, ठीक है। एफसीआई की मैं बात करूँ, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, जिसको खाद्य निगम अधिनियम, इसको बेसिकली खाद्य निगम अधिनियम 1964 के तहत इसका स्थापना किया गया था। इसमें बहुत सारी चीज़ों को शामिल किया जाता है कि खाद्यान्नों का सुरक्षित भंडार बनाए, कैसे रखें, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर चर्चा होती है, ये सब इसका काम है एफसीआई का। इसरो ने चांद पर रिसर्च के लिए किस अंतरिक्ष यान के लिए रोड, इस किस अंतरिक्ष यान का रोड मैप तैयार किया है इसरो ने? तो अब बेसिकली इसरो तैयारी कर रहा है अब चंद्रयान थ्री का। इस रोड मैप को अंतरिक्ष आयोग के समक्ष प्रस्तुत किया गया है। आपको पता है चंद्रयान वन, चंद्रयान टू हो गया, अब चंद्रयान थ्री की बारी है।
उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के कौन से मुख्यमंत्री बने? हाल ही का प्रश्न ये आपको पता होना चाहिए। तो ये बने हैं अठारहवें मुख्यमंत्री बने हैं। ठीक है, वहाँ के राज्यपाल कौन है? तो भगत सिंह कोश्यारी, उन्होंने शपथ दिलाई। शिवाजी पार्क में पूरा भव्य समारोह हुआ था। और जो गठबंधन बना है ना शिवसेना एनसीपी कांग्रेस का, उस गठबंधन का नाम रखा गया है महाविकास अघाड़ी। उद्धव ठाकरे की अगर थोड़ा बहुत मैं बात कर दूं तो ये महाराष्ट्र के इनका जन्म हुआ है 1960 में, 1960 में। ये शिवसेना संस्थापक बाल, बाल ठाकरे के पुत्र हैं और 2012 में जब बाल ठाकरे का निधन हुआ तो उसके बाद से शिवसेना के अध्यक्ष हैं। सामना के एडिटर इन चीफ भी रह चुके हैं। महाराष्ट्र सरकार की कैबिनेट ने रायगढ़ किले के संरक्षण व संवर्धन के लिए 20 करोड़ का बजट पास कर दिया। यह किला किस शासक की राजधानी रह चुकी है? तो रायगढ़ का किला ये जो है शिवाजी महाराज, महाराज का मतलब कि ये किला रह चुका है, यहाँ की राजधानी रह चुकी है। उद्धव ठाकरे ने कहा कि यह मेरा सौभाग्य है कि कैबिनेट की पहली बैठक में छत्रपति शिवाजी महाराज की राजधानी रायगढ़ किले के संवर्धन पर फैसला किया गया है। 20 करोड़ का प्रस्ताव इसमें दिया गया है। 10 लाख करोड़ बाजार पूंजीकरण यानी मार्केट कैप वाली देश की पहली कंपनी कौन बन गई है? तो ये बन गई है रिलायंस इंडस्ट्रीज कंपनी, इसी को शॉर्टकट में बोलते हैं रील। ठीक है, यही मुकेश अंबानी की कंपनी है। दुनिया की छठी सबसे बड़ी पेट्रोकॉमिक केमिकल कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज है और भारत में भी नंबर वन पे चल रही है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पंद्रहवें वित्त आयोग का कार्यकाल एक साल बढ़ाकर कितने तारीख तक कर दिया है? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए इसको बढ़ा के कर दिया गया। अब ये भारत में शुरू होगा 30 अक्टूबर 2020 से। ठीक है, पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं एन के सिंह, ये भी याद रखिएगा। वित्त आयोग बेसिकली एक संवैधानिक संस्था है। इसका गठन संविधान के आर्टिकल 280 के तहत किया गया था। वित्त आयोग केंद्र से राज्यों को मिलने वाले अनुदान के नियम भी तय करता है। वित्त आयोग का गठन 5 वर्ष के लिए किया जाता है। इसमें 5 सदस्य होते हैं, इनमें एक अध्यक्ष तथा 4 सदस्य शामिल होते हैं। भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायतों के लिए किस राज्य सरकार ने हेल्पलाइन नंबर 144 यानी one double four double zero जारी की है? करप्शन के लिए तो ये जारी किया आंध्र प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने यह हेल्पलाइन नंबर जारी किया। इस हेल्पलाइन नंबर पर लोग सरकारी विभागों में भ्रष्टाचार की गतिविधियां शिकायत कर सकते हैं। ये क्वेश्चन जाते जाते आप लोगों से होमवर्क, इसका आंसर करिए कमेंट सेक्शन में। मालदीव के किस पूर्व राष्ट्रपति को भ्रष्टाचार के मामले में 5 साल की जेल हुई है? आपके पास ऑप्शन है इब्राहिम मोहम्मद सोहेल, अब्दुल्ला यामीन गयूम, मोहम्मद नासिद, फैसल नासिर। सभी लोग इस प्रश्न का आंसर करिए, होमवर्क है आप लोगों के लिए ए टू जेड। सभी लोग वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नहीं है तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को जरूर शेयर करिए। आप लोग वीडियो को शेयर ही नहीं करते हो, देख के ऐसे ही छोड़ के चले जाते हो, ना लाइक करते हो ना शेयर करते हो। और यहाँ तक कि जो होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ उसका भी आप लोग आंसर नहीं करते हो। कुछ भी लिखो, गलत सही जो भी आता है जरूर लिखें। और डेली वाला करंट अफेयर्स पर डे देखें जो 6 बजे मैं अपलोड करता हूँ वीडियो। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।